हलो दोस्तों कैसे हो आप सब उमीद करते हूं बढ़िया और अच्छे होगे साथ ही दोस्तों आप लोग अपना और अपनी फैमिली का बेहत ख्याल रखना एंड इस पेसले खुद को और अपनी परिवार को ओमिक्रोन वाइरस से बचा कर रखना दोस्तों आज के हमारी मुव बहुत जान्दा इंस्पिरेशनल और मॉटिवेशनल से भरी हुई है इस कहान में हम देखेंगे कि कैसे एक बेटा अपने देश के लिए अपनी पिता के इच्छा के लिए अपने जानदाओं पर लगा के घुश जाता है हजारों लाखों की सेना के बीच में मुसीबितों क बीच में और सबसे लड़ते हुए वो अपने पिता का सपना पूरा करता है तो आप इसके इंट्रो से समझी गए होगे कि ये मुवी फुल अफ एक्सन है और वैसे भी हॉलिवुड का एक्सन तो अलगी लेवल का होता है ये आपको पता ही है पर दोस्तों प्लीज हमें वी एक्स्परेशन देखने के लिए तो विक्टोरियस से बोलता है मुझे लग रहा है ये किसी जानवर की आवाज है तो विक्टोरियस मारकस से बोलता है हुजूर क्या मैं सेना को त्यार करूँ इस जानवर से लड़ने के लिए पर मारकस से बोलता है मुझे ये कोई जानवर नहीं लग रहा है तो तुम इसल पास पैट्रोलिंग के लिए बेचते हैं फिर अगले सुबह मारकस विक्टोरिस से पूछता है वो रात वाली पैट्रोलिंग टीम वापिस आई या नहीं तो विक्टोरिस बोलता है उनके बारे में कुछ पता ही नहीं चला जिसके बाद हम देखते हैं कि इनके किले के बाहर एक बहुत बड़ी आदिवासी के सेना आती है और ये आदिवासी वही लोग होते हैं जिनके लोगों को मारकस और उनकी सेना ने रात को मारा था पर अब इनके पास मारकस के बेचे हुए पैट्रोलिंग वाली पूरी टीम बंदी बनी हुई थी और इन आदिवासी को हमा जाता है और विक्टोरिस से बोलता है मैं अपने आद्मियों को ऐसे मड़ते हुए नहीं देख सकता जल्दी से फौश तयार करो और मेरे साथ बेचो और तुम पचास लोगों के साथ कीट पर तैनात रहना जिसके बाद इन दोनों सेना में बहुत भेंकर जंग होती है और हजारों बेकसूरों की जान जाती है पर मारकस देखता है कि हम जंग हार रहे हैं तो इसलिए वो सीधा आदिवासियों के सड़दार को एक बाला फेककर मार देता है और खुद भी बेहुस हो जाता है और वो बेहुसी में अपना बच्पन और एक एगल देखता है जबम मारकस की आंके खुलती हैं तो उसके सामने उसके अंकल होते हैं जो उसे बताते हैं मैं तुम्हारे पिता का भाई हूँ और तुम इतनी बड़ी सेना पे अकेले ही बहुत भारी बढ़ गए और सच में ये बहुत बड़ी बात है कि तुम हजारों के बीच से जिंदा वापस आ जाता है फर अगली सुबह मारकस अपने चाचा के साथ गाओं के लोगों का एक सो देखने जाता है जहां मारकस अपने चाचा से पूछता है कि मेरे पिता जी कैसे आदमी थे वो बताते हैं कि तुमारे पिता जी सच मुच एक बहुत बात दुर सेना पती थे और वो मरते द गुस्पनों के पास चले जाती है तो वो जंग हाड़ जाती है और हर रोमन सैनिक एगल को बचाने के लिए अपनी जान जार कर देता है पर तब ही हम देखते हैं कि इस मैदान में एक ब्रिटेन गुलाम को लाया जाता है जिसे हत्यार देके एक कम्पिटीडर से लड़वाया दो और लोगों से बोलता तुम सब क्या कर रहे हैं मेरा साथ दो इसे बचाओ तो सबी लोग मारकस की बात माल लेते हैं और इस गुलाम को बचा लिया जाता है और मारकस इस गुलाम को अपने साथ ले जाता है और इस गुलाम का नाम इसका होता है जो मारकस से बोलता है जन कि अब मुझ में इतनी दम भी नहीं है और मैं अपनों का खून तो बिलकुल नहीं देख सकता तो इसलिए उसे इसका ही पकड़ता है फिर रात को मारकस के चाचा मारकस को अपने दोस्तों से मिलवाते हैं और डिनर करते हैं जहां ये सबी लोग रोमन राज की बाते कर रहे हो होगा पर एक आदमी बोलता है नहीं नहीं ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि जब दिवार की उस साइड ब्रिटेन के सामने रोमन की नाइन्थ लीजन आर्मी नहीं टिक पाई तो अब हम लोग क्या टिकेंगे और वैसे भी सेना पतियो दिवारा बताया गया है कि जो लोग भ आर्थ तक वापिस नहीं आया बात को सुनो समझो तो मार्कस अपनी दिल की बात बताता है वो बताता है कि मैं हमेशा सही अपनी पिता की तरह एक सेना पती बनना चाहता था और आज बना भी हो और आज जब मुझे पता चल गया है कि उनके अदूरस अपना एगल को बचा क इस सहर बापस लाना वो पूरा नहीं कर सके तो आज मुझे मुझे मौका मिला है अपने पिता का ये सपना पूरा करने के लिए तो मैं सब कुछ जानने के बाद भी कैसे सांथ बैट जाँ चाचा जी अब उसके चाचा भी मार्कस की ये बाते सुनकर उससे बोलते हैं बेट पहुंचता है जहाँ उसे कुछ लोग मिलते हैं जो बताते हैं और उस्न पे हचते हैं यहां कहां जा रहे हो जनाब और इस दिवार के पाद जो भी आज तक गया है वो कभी बापस नहीं आया मतलब दरवाजा हमने इधर से तो खोला है लेकिन आज तक वहां से कभी किसी न दिखाई देता वैसे ये नजारा देखने में बहुत सुन्दर दिखता है अब आगे चलते हुए एसका बोलता है हो सके तो वो कबीला हमें एक दिन में मिल जाए और वरना हम मैंनों बढ़कते रहें तब भी नहीं मिलेगा अब रात को ये दोनों लोग एक जगे आराम करते ह जहां मारकस एसका को बताता है पतानी क्यों मुझे ऐसा लगता है कि मेरे पिताजी अभी भी जिनता है वो आसपास ही कही है तो एसका बोलता है क्या तुम यहां अपने पिताजी को ढूरने आयो मारकस नहीं नहीं मैं उनका अधूरस अपना पूरा करने आया हूँ मतलब य से एगल ले जाने आया हूँ फिर अगली सुबह ये लोग आगे बढ़ते हैं पर आगे बढ़ने से पहले एसका मारकस को बोलता है कि आगे जो भी लोग मिले उनसे मुझे बात करने देना क्योंकि अगर उनको पाता चल गया कि तुम रोमन हो तो वो तुम्हारे साथ साथ मु मारने वाला ही होता है लेकिन वो उसके सेकल देखके कि ये तो बस बच्चा है रुख जाता है और उसे छोड़ देता है पर जैसे ही वो उटके भागने लगता है तो मारकस उसे एक खंजर फेक के मार देता है और एसका से बोलता है अगली बार अपना दुस्मन छोटा हो य अब ये लोग भी उन पहाड़ी और गने जंगलों के बीच नौर्थ साइड में जाती हैं लेकिन तभी इन पे एक अकेला आदमी हमला कर देता है और जैसे ही लोग उसे मारने वाले होती हैं तो ऐसका बताता है रुको मारकस ये तो अपना ही फौजी है जिसके बाद इनके प सामने ब्रिटन सैनिकों ने हमारे फौजीों को बहुत बुरी बुरी तरह की यातनाएं दे कर मारा मलतब पूरे जंगल में रोमन सैनिकों की चीखों की आवाद घौज रही थी और हम लोगों ने भी अपनी पूरी हिम्मत बादर के साथ लड़ते रहे जिसके बाद लियू मारकस लूसी से बोलता है कि तुमने मेरे पापा को लास्ट बार कब देखाता तो लूसी बताता है मैंना उनको लास्ट टाम तब देखाता जब उन्हें पूरी तरह से दुसमनों ने गेर लिया था और उस समय मैं अकेला बचा था और इसलिए उनको नहीं बचा पाया और म जब तुम्हें सब कुछ पता था तो तुमनें क्यूं हमें इतनी दुनों तक जंगलों में भटकाया और उन लोगों ने मेरे पिता को इतनी बेरायमी से मारा और तुम्हें कुछ फरकी नहीं पड़ा इस चीज से तो इसका बोलता है वो लोग मेरे लोगों को मेरे पता को मारने आए थे अब एसका की जवान खुलते देख मारकस को गुस्सा आता है और बोलता है तुम मेरे गुलाम हो भूल गए क्या जो इनसे पूछता है कि तुम लोग कौन हो तो एसका बताता है मैं क्रोनल का बेटा हूँ जो ब्रिगनिटिस लड़ाई के चीफ थे तो वो आदमी पूछता है ये आदमी जो तुम्हे मारना चाता है ये कौन है तो एसका याँ खुद को बचाने के लिए मारकस को अपना गुलाम बता देता है जिसके बाद ये आदमी एसको का बोलता है तो मालिक आप हमारे गैस्टो और हम तुमारी महमान नवाजी करेंगे जिसके बाद ये लोग मारकस को बांद कर कसीटते हुए अपने कबीले के सरदार के पास ले जाते हैं और बताते हैं इसका जो की करनल का बेटा है जो की बिटिनिस सेना किस चीप थे और ये आदमी जो की रोमन है इसलिए ये लोग मारकस को एक गुलाम की तरह ही यहां ट्रीट करते हैं और उससे अपने सारे काम करवाते हैं अब कुस दोनों बाद ये कबीले के सभी लोग अपना एक फंक्शन मना रहे होते हैं जिसमें ये सभी लोग बहुत सारी मंदिरा पीते हैं और फंक्शन के बाद गहरी नीद में सो जाते हैं तो उसी रात ऐसका मारकस के पास आता है और बोलता है चलो भाग चलो यहां से यही अच्छा मौका है तुम मारकर जल्दी से उस कभीले के मंदर में जाता है और अपना वो एगल अपने साथ लेके गोड़े का पास आता है और यह लोग वहां से निकलने वाले ही होते हैं कि तभी पीछे से आवा जाती है इसका और य अगर यह बात मेरे पिताजी को पता चल गई कि मैंने तुम्हें जाती हुए देख लिया तो और उन्हें नहीं बताया तो वो मुझे जान से मार देंगे तो इसका वलता नहीं बेटे वो तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करेंगे तुम्हारे पिताजी हैं और यह कहकर यह दोनो उन लोग मारकस के गोड़े से ही आगे बढ़ते हैं बर एक जले जाके मारकस भी पूरी तरह ठक चुका था तो इसलिए वो एसका से बोलता है लो ये एगल ले जाओ और तुम यहां से चले चाओ और मुझे यही छोड़ दो क्योंकि मैं अब नहीं बच सकता तो एसका बोलता तुम मेरा इंतजार करना मैं जल्दी वापिस आओंगा फिर अगले दिन हम देखता है कि एसका मारकस के पास बापिस आया है उसकी पिताजी की सेना में बच्चे हुए सभी सेनिकों को ले करके और यहां लोकस मारकस को बताता है कि पूरी नैंथ लीजन सेना में तुमारे पिताजी ही एक ऐसे बात दूर्ज लड़ाकों थे जो एगल को पकड़के अपनी दुस्मनों से लड़ते रहे और अपनी प्राणों की आहुएती थी तो यह सुन मारकस सभी को बोलता है कि अब दुबारा समय आ चुका है कि हमें अपनी देश का सम्मान दुस्मनों से बच कर रखना है मतलब इगल बचा कर रखना है क्योंकि वो कभीले वाले बापस आ चुके हैं पर इन कभीले का सरदार एसका को रोमन साना में देखके बोलता है अपनी दुस्मनों से हाथ मिलाने का यही अंजाम होता है और यह इतना बेरहम आदमी होता है कि यह अपनी बच्च लीते हैं और अब मार्कस और एसका उस लीगल को लेके मार्कस के चाचा के पास आते हैं और इसकी चाचा का दोश्त मार्कस को बोलता है कि पूरे रोमन में तुम्हारे पिताजी की बाद तुम ही एक युद्दा बहादुर हो जिसने नाकाम या बाला काम करके दिखाया है और रोमन राज की हिज़त बचा के रखी और तुम्हारे इसी कारणामे के वज़े से तुम्हारा नाम इतियास में रचा जाएगा और इस तरह इस मुवी का एंड हो जाता है So thanks for watching